इस वीडियो में हम लोग क्लास सिक्स साइंस का एग्जाम पेपर सॉल्व करने वाले हैं। जैसा कि देख सकते हैं, विषय है विज्ञान, टोटल मार्क्स रहेगा पचास। आपको सॉल्व करने के लिए समय दिया जाएगा दो घंटा और क्लास सिक्स है। तो ये फाइनल एग्जाम का पेपर है, वार्षिक मूल्यांकन 2023, ठीक है। तो देख सकते हैं कि ये रियल पेपर है, ये आपके एग्जाम में आने वाला है, तो इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा और फिर एग्जाम दीजिएगा। तो देखिए, पहला है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ये दस नंबर का है। एक सही कीजिएगा तो दो नंबर मिलेगा और पाँचों सही कीजिएगा तो दस नंबर मिलेगा। तो देखिए क्या लिखा हुआ है। क है पृथ्वी के चारों तरफ घिरी हुई वायु की परत को डैश कहते हैं, तो क्या कहते हैं? वायुमंडल कहते हैं। तो क में भराएगा वायुमंडल। जल को वाष्प में बदलने की क्रिया को डैश कहते हैं, तो क्या कहते हैं? वाष्पन कहते हैं। तो वाष्पन भरा जाएगा टू में। लकड़ी का टुकड़ा डैश है, तो क्या है? अपारदर्शी है, तो थ्री में अपारदर्शी होगा। विषैले एवं दूषित पदार्थ डैश क्रिया द्वारा शरीर से बाहर निकलते हैं, तो उत्सर्जन क्रिया द्वारा शरीर से बाहर निकलते हैं, तो फोर में हो जाएगा उत्सर्जन। मनुष्य एवं तिलचट्टा डैश जंतु हैं, तो कैसे जंतु हैं? सर्वाहारी जंतु हैं, सर्वाहारी। तो पांचवा में क्या हो जाएगा? सर्वाहारी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, तो आप इस सबका स्क्रीनशॉट लेते रहिए। टू है सही विकल्प को चुनिए, ये भी दस नंबर का है, एक सॉल्व कीजिएगा सही तो दो नंबर, ठीक है, पाँचों सॉल्व कीजिएगा तो दस नंबर। तो देखिए क्या लिखा हुआ, मानव निर्मित तंतु है, तो मानव निर्मित तंतु है तो पॉलिस्टर, नायलॉन, एक्रेलिक, तो क्या हो जाएगा उपर्युक्त सभी, ये तीनों है ना, पॉलिस्टर, नायलॉन, एक्रेलिक, तीनों मानव निर्मित जंतु, मानव निर्मित तंतु है। ख है जल की बूंदें पत्तियों से जलवाष्प के रूप में निकलती है, इस क्रिया को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? इस क्रिया को वाष्प उत्सर्जन कहते हैं। ग है निम्न में से किस पौधे की पत्तियां छूने पर अचानक सिकुड़ जाती हैं? तो गुलाब, गुड़हल, और आगे देखते हैं क्या दिया हुआ, छुई मुई और मेहंदी, तो छुई मुई हो जाएगा। छुई मुई का पौधा छूने पर ना वो सिकुड़ जाता है, ठीक है, पत्ता छूने पर। घ देखिए धारा रेखीय शरीर होता है, तो किसका? मछली का। अंग है मोमबत्ती का जलना वायु में उपस्थित किस गैस के कारण संभव है? तो ऑक्सीजन, ये तो बहुत ईजी है, ऑक्सीजन हो जाएगा। छः देखिए थ्री में बोला जा रहा है मिलान कीजिए, ये पाँच नंबर का, एक सही मिलान कीजिएगा तो एक नंबर, और पांचों मिलान कीजिएगा सही सही तो द, आ, पाँच नंबर। देखिए शहद, शहद क्या है? जंतु उत्पाद है। ऊँट, ऊँट के शरीर में क्या होता है? कुबर होता है। मैग्नेटाइट क्या है? प्राकृतिक चुंबक है। नागफनी के शरीर से कम वाष्प उत्सर्जन होता है। विटामिन ए क्या है? विटामिन ए की कमी से दृष्टिहीनता होता है, रोशनी, आँख की रोशनी घट जाता है, ठीक है। तो स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं आप।
ये फोर है, सत्य कथन के सामने सही तथा असत्य कथन के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। ये पाँच नंबर का है, एक सही कीजिएगा तो एक नंबर मिलेगा। प्लास्टिक एक चुंबकीय पदार्थ है, गलत। तिलचट्टों में बाह्य कंकाल पाया जाता है, सही। सभी पूर्ण फूल द्विलिंगी होते हैं, गलत। कचरे के कारण वायु, जल एवं भूमि दूषित हो जाते हैं, सही। रुई से बिनौले यानी बीज हटाने की प्रक्रिया को ओटना कहते हैं, तो सही। ठीक है, गलत सही गलत सही सही। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट फाइव है, निम्न प्रश्नों के उत्तर 20 से 25 शब्दों में दीजिए। 20 से 25 शब्दों में। एक सही कीजिएगा तो पाँच नंबर मिलेगा और दोनों सही कीजिएगा तो दस नंबर। तो देखिए क्या बोला जा रहा है, पर्वतीय पौधे किस प्रकार अनुकूलित हैं अथवा पुनः चक्रण का अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो दोनों में से कोई एक बनाना है, ये दोनों में से कोई एक ही बनाना है, ठीक है। तो जो आपको आसान लगेगा वो बनाइएगा। तो इसमें क्या बताते हैं हम, पर्वतीय पौधे किस प्रकार अनुकूलित हैं, ये इजी है। और क्लास सिक्स साइंस का सारे चैप्टर तो पढ़ा ही चुके हैं, और आप पढ़ना चाहते हैं तो क्लास सिक्स साइंस का प्लेलिस्ट देख सकते हैं। तो चलिए इसका बताते हैं। तो अपनी वीडियो से ही क्या किए, स्क्रीनशॉट ले लिए, टाइपिंग करने में बहुत टाइम लगता है ना। पर्वतीय पौधे किस प्रकार अनुकूलित हैं, ये सवाल था। तो उत्तर लिखेंगे, पर्वतीय क्षेत्रों में वृक्ष शंक्वाकार कीप जैसा होता है तथा इनकी शाखाएं तिरछी होती हैं। इससे वर्षा का जल एवं हिम आसानी से नीचे की ओर खिसक जाता है। इस प्रकार पर्वतीय पौधे अनुकूलित हैं। तो बस यही लिख देना है आपको। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, ख चुंबक के किन्हीं दो गुणों को लिखिए अथवा पौधों में जड़ों के क्या कार्य हैं। तो दोनों में से कोई एक लिखना है। तो पौधों में जड़ों का क्या कर रहे हैं, तो ये आसान है, तो यही आपको बताते हैं। तो यहाँ पर आप लिखिएगा, एग्जाम पेपर जो है ना, तो यहाँ पर लिखिएगा, ढेर सारा खाली स्थान है। तो देखिए ये क्लास सिक्स साइंस का जो वीडियोज़ बनाया उसी से स्क्रीनशॉट लिए हैं। तो ये मत समझिएगा कि किसी और का कहाँ से स्क्रीनशॉट लिए हैं, तो ये सबसे कोई मतलब नहीं आपको। देखिए उत्तर लिखेंगे, पौधे में जड़ मिट्टी को मजबूती से पकड़कर पौधों को खड़ा रहने में मदद करती है तथा मिट्टी में उपस्थित जल एवं खनिज लवणों को अवशोषित करती है। तो ये आप याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट सिक्स है। तो सिक्स में क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर 40 से 50 शब्दों में लिखिए। 40 से 50 शब्दों में, यहाँ पर भी अथवा लिखा हुआ है, ये लिखना है नहीं तो ये लिखना है, दोनों में से कोई एक ही लिखना है। आप पॉलीथीन के अत्यधिक उपयोग को कम करने में कैसे मदद कर सकते हैं? और एक और है, सजीवों तथा निर्जीवों में किन्हीं पांच अंतरों को स्पष्ट कीजिए। तो आसान क्या है ये वाला, सजीव तथा निर्जीव में अंतर। तो चलिए यही बताते हैं। और क्लास सिक्स के साइंस का वीडियोस में तो बता ही चुके हैं, तो आप यहीं पर लिखिएगा, ढेर सारा जगह खाली है।
तो देखिए उत्तर लिखेंगे, सजीवों और निर्जीवों में निम्नलिखित अंतर है। फिर इस तरह से बीच से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो देखिए इधर सजीव है, इधर निर्जीव है, तो पहले लिखेंगे ये श्वसन करते हैं, निर्जीव में लिखेंगे ये श्वसन नहीं करते हैं। सजीव प्रजनन करते हैं, सजीव निर्जीव प्रजनन नहीं करते हैं। ये को सजीव बोल रहे हैं ताकि समझने में दिक्कत नहीं हो। तो ये ये प्रजनन करते हैं और ये प्रजनन यानी निर्जीव प्रजनन नहीं करते हैं। सजीव है ना, सजीव यानी इनके शरीर में वृद्धि होती है, और निर्जीव में लिखेंगे इनके शरीर में वृद्धि नहीं होती है। सजीव में लिखेंगे ये भोजन ग्रहण करते हैं या भोजन खाते हैं, और निर्जीव में लिखेंगे ये भोजन ग्रहण नहीं करते हैं, ठीक है। और पांचवा लिखेंगे इनमें उत्सर्जन की क्रिया होती है सजीव में, और निर्जीव में लिखेंगे इनमें उत्सर्जन की क्रिया नहीं होती है, ठीक है। ये सब के सब क्या है, ये सब के सब किताब से ही दिया हुआ। तो इस प्रकार से पूरा चैप पूरा चैप्टर बोल है, इस प्रकार से पूरा एग्जाम पेपर समाप्त होता है। Thanks for watching.